हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम GST फाइलिंग के बारे में समझेंगे। GST return में कौन से फॉर्म होते हैं, कौन सी रिटर्न आपको कब file करनी होती है, सारी डिटेल हम समझेंगे। चलो अब प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। अगर आपको GST RAGISTRATION करना है या यूज़र आईडी PASSWORD जनरेट करने हैं, उसके लिए ही वीडियो ऑलरेडी बन चुका है, तो वो वीडियो देखने के लिए आप आई बटन पर क्लिक करके या डिस्क्रिप्शन में लिंक पर जाकर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। लॉगिन के बाद इस तरह का डैशबोर्ड आपके सामने आ जाएगा। लॉगिन के बाद सबसे पहले आपको यहाँ रिटर्न डैशबोर्ड पर क्लिक करना है। रिटर्न डैशबोर्ड पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट करना है। GST में जो मंथ बीत जाता है उसके अगले मंथ में जो मंथ बीत गया है उसकी रिटर्न file होती है। फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट कर लेने के बाद क्वार्टर सेलेक्ट कर लेना है। क्वार्टर सेलेक्ट करने के बाद जिस भी मंथ की रिटर्न आपको file करनी है वह मंथ यहाँ पर सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद सर्च पर क्लिक करना है। इन रिटर्न को आपको हर महीने file करना होता है। ये सारी फॉर्म होती है। इन फॉर्म की नॉलेज होना आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। ये सारे फॉर्म जिन्होंने GST में रेगुलर स्कीम ले रखा है उनके लिए आता है। 90% लोग GST में रेगुलर स्कीम में जाते हैं। कंपोजिशन स्कीम में एक सिंपल सा फॉर्म होता है। ये फॉर्म आपको बाद में बता देता हूँ, पहले रेगुलर स्कीम के बारे में समझा देता हूँ। GST में जब आप अपना रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो रेगुलर स्कीम में तो ये फॉर्म आपको हर महीने file करने के होते हैं। पहले हमारा GSTR-1, दूसरा GSTR2A, GSTR2B, GSTR3B, ये आपके फॉर्म होते हैं। इसमें से दो फॉर्म आपको file करने के होते हैं, बाकी स्टेटमेंट होते हैं। आपको file नहीं करना होता है। आपको GSTR-1 और GSTR3B हर महीने file करने की होती है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं GSTR-1 की। GSTR-1 का जो फॉर्म होता है उसमें कौन सी डिटेल प्रोवाइड करने की होती है और ये किस डेट को file करने का होता है। GSTR-1 जो हमारा है उसमें सेल की डिटेल प्रोवाइड करनी होती है। जितनी भी सेल होती है वह यहाँ प्रोवाइड करनी होती है। ये रिटर्न आपका हर महीने की 11 तारीख से पहले file करना होता है। जैसे जनवरी बीता है तो फरवरी की 11 तारीख से पहले आपको जनवरी मंथ का रिटर्न file करना होता है। जनवरी मंथ की रिटर्न आपको फरवरी की 11 तारीख को file करना होता है। अगर आप GST return लेट file करते हैं तो आपके पेनल्टी चार्ज की जाएगी। बीस रुपये से लेकर पचास रुपये तक चार्ज की जाएगी पर डे। तो इसका ध्यान रखें, आप अपनी GSTR-1 11 तारीख से पहले file कर दें।
अगर आपने GST नंबर ले रखा है और आपका बिजनेस में कोई भी तरह का काम नहीं हुआ, तब भी आपको रिटर्न file हर मंथ करनी है। GSTR-1 आप समझ गए, आपको इसमें अपनी सेल की समरी डालनी है। GSTR-1 सेल की समरी है, इसमें B to B, B to C, export invoice, ये सारे आपको अपने GSTR-1 में सबमिट करना होता है। GSTR-1 हम नेक्स्ट वीडियो में file करके देखेंगे, इसमें केवल आपको रिटर्न समझा रहा हूँ। इसके बाद GSTR2A क्या होता है? ये एक ऑटो ड्राफ्टेड होता है, इसको आपको file नहीं करना होता है। इसमें डाटा शो होता है। अगर आपने कहीं से कोई भी परचेज की है तो वह डाटा GSTR2A में शो करता है। आप ऐसा समझे, आपने GSTR-1 में अपनी सेल शो की है तो उनको लोगों को GSTR2A में शो कर देगा जिन्होंने आपसे माल परचेज किया है। इसलिए जिस भी लोगों से आपने परचेज की है उसका डाटा GSTR2A में शो करता है। कहने का मतलब ये है कि अगर आपने मार्केट से कुछ परचेज किया है तो सामने वाला पार्टी अपनी GSTR-1 return file करेगा। GSTR return 1 file कर देने के बाद आपका परचेज डाटा GSTR2A में शो करता है, जो आपको अपने GSTR2A के फॉर्म में दिखाई देगा। GSTR2B क्या है? GSTR2B same 2A की जैसी है। जैसे 2A है, इसमें भी जितने भी परचेजिंग आप मार्केट से परचेज करते हैं वह सारी शो करती है। GSTR2B आपका यह बताता है कि आपको ITC कितनी क्लेम करना है। आपने मार्केट से कोई प्रोडक्ट खरीदा, उस पर आपने tax pe किया, वह tax क्लेम करने के लिए आपको यह 2B बताएगा आप कितना tax क्लेम करने के लिए एलिजिबल है। इसको डिटेल में समझते हैं। एग्जाम्पल के लिए आपने परचेज 10 लोगों से की है, 8 लोगों ने अपनी रिटर्न file कर दी, लेकिन 2 सप्लायर ने अपनी रिटर्न file नहीं की है, तो क्या होगा? जो 8 सप्लायर ने अपनी GSTR-1 file की है तो उन 8 लोगों का डाटा आप GSTR2A में शो करेगा, जो ऑटो ड्राफ्टिंग हो जाएगा। लेकिन आपको 8 लोगों का ITC input tax credit claim नहीं करना है। आपको वह ITC input tax credit claim करना है जो 2B बताती है। तो 2B में केवल 6 बिल शो कर रहे हैं, तो आपको 2B वाली इनपुट tax क्रेडिट क्लेम करना है। तो मैं आपको बताता हूं कि 2B में 6 सप्लायर क्यों शो कर रहे हैं, 2A में 8 सप्लायर क्यों शो कर रहे हैं। 2B में 6 सप्लायर इसलिए शो कर रहे हैं क्योंकि इन 6 लोगों ने अपनी GSTR-1 समय से file की है, जबकि 11 तारीख से पहले अपनी GSTR file कर दी थी। बाकी लोगों ने 11 तारीख के बाद GSTR-1 file की।
अगर आपका सप्लायर ड्यू डेट के बाद अपनी GSTR-1 file करता है तो नेक्स्ट मंथ में उसका ITC input tax credit claim करने के लिए एलिजिबल होंगे। करंट मंथ में उसका आईटीसी क्लेम नहीं कर पाएंगे। आप भी अपने GSTR-1 और GSTR3B टाइम से file करें ताकि सामने वाली पार्टी को आईटीसी टाइम पर क्लेम हो सके। आपका बिजनेस लगातार चलता रहे, आपकी वैल्यू भी मार्केट में बनी रहे। आप GSTR-1, GSTR2A, GSTR3B समझ गए होंगे। GSTR-1 में अपनी सारी सेल का डाटा एंटर करते हैं जो कि 11 तारीख से पहले आपको file करना होता है। GSTR2A हमारा ऑटो ड्राफ्टिंग होता है, जितने भी हमने परचेज की उनका सबका इनवॉइस हमको GSTR2A में दिखाता है। 2B यह बताता है कि हम कितना tax क्लेम करने के लिए इस मंथ एलिजिबल हैं, हमारा 2B यह बताता है। इसमें हमारा एक फॉर्म और भी है 2B क्वार्टरली। अगर हम क्वार्टरली रिकंसाइल कर रहे हैं तो हमने क्वार्टर में कितनी आईटीसी क्लेम किए हैं, कितनी आईटीसी के लिए एलिजिबल है, यहाँ से हम व्यू करके अपना आईटीसी देख सकते हैं। आगे अब हमारी GSTR three B, G S T R three B important return है। इसमें हमारी tax की पेमेंट, लेट फीस की पेमेंट जो बनती है वह इस G S T R three B से file होती है। G S T R three B हर महीने की 20 तारीख से पहले file करनी होती है। हमारा जनवरी मंथ गया है तो फरवरी की 20 तारीख से पहले हमको यह रिटर्न file करनी होती है। G S T R three B में डिटेल कौन सी देते हैं, तो हमने जितनी भी आउटवर्ड सप्लाई की है यहाँ एंटर करेंगे, इंटर स्टेट सप्लाई की है वो भी यहाँ एंटर करेंगे। यहाँ पर जो आईटीसी वाला कॉलम है यहाँ पर ऑटो पॉपुलेट होकर आ जाता है। यहाँ से आपको अपनी G S T R three B file करनी होती है। ध्यान रखें आपको हर महीने रिटर्न file करनी होती है। GSTR-1 हर महीने की 11 तारीख और GSTR-3B हर महीने की 20 तारीख को file करनी है। ये बात हो गई हमारे रेगुलर टैक्स पेयर की। अब हम बात करेंगे कंपोजिशन टैक्स पेयर की। कंपोजिशन टैक्स पेयर को क्वार्टरली रिटर्न file करनी होती है, जिसको हम कहते हैं C M P zero eight. C M P zero eight एक फॉर्म होता है, ये सिंपल फॉर्म होता है। इसमें सिंपल से आपको अपनी सेल को इंटर करना है और 1% से tax का पेमेंट कर देना है। इसमें tax की 3 स्लैब रेट रखी गई है, लेकिन अधिकतर 1% से ही tax का पेमेंट होता है। इसमें जनवरी, फरवरी, मार्च की ड्यू डेट 18 अप्रैल होती है, यानी 18 अप्रैल तक आपको रिटर्न file करनी होती है। कंपोजिशन वालों को अपनी क्वार्टरली रिटर्न file करनी होती है, यानी कि साल में 4 बार अपनी रिटर्न file करनी होती है। एक इनकी रिटर्न होती है GSTR-4, जो इनको एनुअली file करना होता है। सीएमपी वालों के लिए बस इतना ही होता है। रेगुलर वालों के लिए मैंने आपको बता दिया कि कौन-कौन सी रिटर्न file करनी होती है। आगे हम स्टेप बाय स्टेप रिटर्न की वीडियो हम बनाते रहेंगे। नील रिटर्न कैसे file करती है, GSTR-1 कैसे file करना है, GSTR-3B कैसे file करना है, इसमें कौन-कौन सी डिटेल आती है। तो आप हमारे साथ बने रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए और लाइक करिए और लोगों के साथ शेयर करिए।